आज हम डिस्कस करने वाले हैं ideal type bureaucracy of Max Weber. जो ब्यूरोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नेंस है, यह सभी जगह पाई जाती है। विश्व में जहाँ भी समाज है, जहाँ भी सोसाइटी है, जहाँ भी ऑर्गेनाइजेशन है या संस्था है, वहाँ हमें लोगों को कंट्रोल करने की आवश्यकता पड़ती है। इसीलिए जो ब्यूरोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नेंस है, that is omnipresent. That means it has the presence everywhere in the universe. जहाँ भी समाज है, जहाँ भी सोसाइटी है, हमें ब्यूरोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नेंस देखने को मिलेगा ही मिलेगा। जो ब्यूरोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नेंस होता है उसकी बहुत सारी विशेषताएं होती हैं, जैसे में मेरिट, जैसे में impartiality, neutrality, non ambiguity, efficiency, economy, reduction of friction and material and personal cost, unity, strict subordination and so on. अब हम देखेंगे कि जो ब्यूरोक्रेसी है उसका बहुत ज़्यादा महत्व है हमारे सोसाइटी में। इसके बावजूद भी किसी ने भी ब्यूरोक्रेसी को अधिक पढ़ने की कोशिश नहीं की और इसे थ्योराइज करने की कोशिश नहीं की कि जो हमारा ब्यूरोक्रेसी है किस प्रकार से रहना चाहिए, किन प्रिंसिपल्स पे काम करना चाहिए। और इसी चीज़ को डील करते हैं MAX WEBER. MAX WEBER ऐसे पहले एडमिनिस्ट्रेटिव थिंकर होते हैं जो कि ब्यूरोक्रेसी को थ्योराइज करते हैं और इसीलिए उन्हें फादर ऑफ ब्यूरोक्रेटिक थ्योरी कहा जाता है। He was a German socialist and political economist who viewed bureaucracy in the positive light, believing it to be more rational and efficient. Max Weber का मानना था कि जो ब्यूरोक्रेसी है वह रैशनल होना चाहिए on the basis of the reason and the logic, और इसके साथ साथ इफ़िशियंट होना चाहिए। इसमें कैपेसिटी, इसकी एबिलिटी अधिक होनी चाहिए। ब्यूरोक्रेसी पहले भी मौजूद हुआ करते थे। अगर हम ब्यूरोक्रेसी की बात करें तो bureaucracy is the form of organisation जिसका ड्यूटी रहता है to control the society, to maintain law and order. तो ब्यूरोक्रेसी पहले भी एंशिएंट टाइम में भी होती थी, परंतु जो ब्यूरोक्रेसी का बेसिस था वह अलग-अलग था। कहीं ट्रेडिशनल अथॉरिटी हुआ करती थी जो कि ब्यूरोक्रेसी को एडमिनिस्टर करती थी, उसका फंक्शन उसको देखती थी। जैसे मैं आज अगर एक ब्यूरोक्रेटिक अगर एक बना तो उसका बेटा फिर ब्यूरोक्रेसी में जाएगा, उसका भी बेटा जाएगा। तो ये मेरिट पे, ये रीज़न पे, ये तार्किक क्षमता पे, ये बौद्धिक क्षमता पे डिपेंड नहीं करता था। तो वही MAX WEBER कहते हैं कि हमें जो ब्यूरोक्रेसी है उसे और ज़्यादा रैशनल बनाना पड़ेगा और और ज़्यादा इफ़िशियंट बनाना पड़ेगा। MAX WEBER अपने पूरे थ्योरी में ब्यूरोक्रेसी को प्रॉपरली डिफाइन नहीं करते हैं, लेकिन MAX WEBER का ये मानना था कि bureaucracy is an administrative body of appointed officials. जो ब्यूरोक्रेसी है वह एक एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी है जिसमें जो अधिकारी हैं वे नियुक्त किए जाते हैं। जो ब्यूरोक्रेसी है, ब्यूरोक्रेसी जो वर्ड है यह फ्रेंच वर्ड से बना हुआ है, दो फ्रेंच वर्ड से, ब्यूरो एंड क्रेटोज। ब्यूरो का मतलब होता है ऑफिस और क्रेटोज का मतलब होता है पब्लिक या रूल। इसीलिए ब्यूरोक्रेसी को हम लोग पब्लिक ऑफिस के रूप में भी जानते हैं। ऐसे ऑफिस जो कि पब्लिक के लिए काम करें, सिटीजन के लिए काम करें, हम ब्यूरोक्रेसी का जो शाब्दिक अर्थ है इससे हम ये चीज़ समझ सकते हैं। अब आगे हम डिस्कस करेंगे FORMS_OF_AUTHORITY के बारे में। तो MAX WEBER का मानना था that there is three form of authority जिसके बेसिस पे ब्यूरोक्रेसी कभी ना कभी सोसाइटी में एग्जिस्ट करता था या करता भी है। एग्जाम्पल के तौर पे ट्रेडिशनल अथॉरिटी। जो ट्रेडिशनल अथॉरिटी है इसमें जो पावर्स होते हैं, इसमें जो अथॉरिटी होती है, इसमें जो सत्ता होती है, जो शक्ति होती है, यह प्राप्त होती है ट्रेडिशंस से और कस्टम्स से। जो हमारे रीति रिवाज हैं, जो हमारी संस्कृति है, वहाँ से हमें शक्ति प्राप्त होती है। मोनार्की इन ब्रिटेन, जो ब्रिटेन की मोनार्की है, यह एक एग्जाम्पल है ट्रेडिशनल अथॉरिटी की। एक ट्राइबल चीफ भी एग्जाम्पल हो सकता है ट्रेडिशनल अथॉरिटी का। दूसरा है कैरिज्मेटिक अथॉरिटी। तो कैरिज्मेटिक अथॉरिटी के बेसिस पे भी ब्यूरोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नेंस को ऑर्गेनाइज किया गया है हिस्ट्री में, या आज भी होता है। और इसमें जो अथॉरिटी है, इसमें जो शक्ति है, वह डिराइव होती है on the basis of personality. जो पर्सनल कैरेक्टरिस्टिक होते हैं, जो पर्सनालिटी ट्रेट्स होते हैं एक ह्यूमन बीइंग में, उसके हिसाब से उसे अथॉरिटी दी जाती है। एग्जाम्पल के तौर पे Adolf Hitler in Germany and Vladimir Lenin in USSR, ये दो एग्जाम्पल होंगे कैरिज्मेटिक अथॉरिटी के। और तीसरा होता है लीगल अथॉरिटी या रैशनल अथॉरिटी। ये जो लीगल और रैशनल अथॉरिटी है, ये इसमें शक्ति जो है वह प्राप्त होती है लॉज से, कानूनों के माध्यम से, और इसीलिए ये रैशनल है, ये तार्किक क्षमता पे, ये लॉजिकल है, ये रीजनेबल है। और MAX WEBER का कहना है कि जो तीनों फॉर्म ऑफ अथॉरिटी है, इसमें जो सबसे बेस्ट फॉर्म ऑफ अथॉरिटी होता है that is the legal rational authority, and all the public administrations and the bureaucracy must be organised on the basis of the legal authority. जो अथॉरिटी होगी ब्यूरोक्रेसी में, जो कि अपने पावर को एक्सरसाइज करेगी, वह लीगल अथॉरिटी होनी चाहिए on the basis of the laws. जो सोसाइटी के लॉज होंगे उसके बेसिस पे।
तो आगे हम बात करते हैं कि जो लीगल रैशनल अथॉरिटी से जो ब्यूरोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो ऑर्गेनाइज होगी उसमें और और क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक होने चाहिए, मीन्स उसमें और क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक और उसके फीचर्स होंगे। तो सबसे पहला फीचर है हायरार्की ऑफ अथॉरिटी, अर्थात इसमें एक ऑर्डर्ड सिस्टम होगा जिसमें जो जूनियर होगा अपने सीनियर को रिपोर्ट करेगा और जो सीनियर होंगे अपने जूनियर्स को कंट्रोल करेंगे। That is it refers to an ordered system of superiority and subordination. दूसरा है division of labour. Division of labour बहुत इंपॉर्टेंट है एक ब्यूरोक्रेसी को अच्छे से फंक्शन करने के लिए। डिवीज़न ऑफ लेबर में आप कामों को बांट देते हैं और जब आप कामों को बांट देते हैं तो एक इंसान के ऊपर जो बर्डन होता है वह हल्का हो जाता है और जो इफ़िशियंसी है वर्क की, जो इफ़िशियंसी है ऑर्गेनाइजेशन की, वह बढ़ जाती है। इसलिए division of labour is nothing but it means assigning different parts of official processes और task to different people in order to improve efficiency. तीसरा है रूल्स बेस्ड अथॉरिटी। जो अथॉरिटी होगी, जो एक्सरसाइज करेगी अपना कंट्रोल पूरे ब्यूरोक्रेटिक स्ट्रक्चर पे, वह कानूनों पे, वह नियमों पे आधारित होगी, वह नियमों के अनुसार काम करेगी, वह अपने पर्सनालिटी से काम नहीं करेगी। और जो अधिकार होगा, जो अधिकार होगा उस अथॉरिटी के पास, वह भी नियमों से आएगा, वह भी कानूनों से आएगा। चौथा है आपका रिटन डॉक्यूमेंट्स। जितने भी कार्य होते हैं ब्यूरोक्रेसी में, जितने भी काम होते हैं ब्यूरोक्रेटिक ऑर्गेनाइजेशंस में, सब रिटन फॉर्म में होते हैं, कोई भी वर्बली नहीं होता, सब आपको लिखित में करना होता है। और यह एक कैरेक्टरिस्टिक है ब्यूरोक्रेसी की जो कि MAX WEBER बताते हैं। That is the management of a modern office is based on the written documents in which functions of officials are clearly specified. और इसमें यह भी लिखा रहता है रिटन डॉक्यूमेंट्स में कि किस ऑफिसर के कौन से काम हैं और किस ऑफिसर को कौन से काम को करने हैं। आगे है स्पेशलाइज्ड ऑफिस मैनेजमेंट। यहाँ एक टर्म है टेक्निकल क्वालिफिकेशन। यहाँ टेक्निकल क्वालिफिकेशन का मतलब है आपके पास ऐसी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए जिससे आप लोगों को और सोसाइटी को कंट्रोल कर सके और गवर्न कर सके। यहाँ टेक्निकल क्वालिफिकेशन का मतलब टेक्निकल क्वालिफिकेशन कोई एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट से जुड़ा हुआ नहीं है, जैसे मैं टेक्नोलॉजी और समथिंग लाइक दैट। तो इस ये बोलता है specialised office management that the bureaucratic organisations are based on specialisation. जितने भी ब्यूरोक्रेटिक ऑर्गेनाइजेशंस हैं सबके सब स्पेशलाइजेशन पे बेस्ड होने चाहिए।
और जो सिलेक्शन है और जो प्रमोशन है ऑफिसर्स का, वह उनके टेक्निकल क्वालिफिकेशंस पे होगा। अर्थात यह जांचा जाएगा कि उनके पास कितनी क्षमता है सोसाइटी को कंट्रोल करने की और वह कितने कैपेबल हैं, और इसके हिसाब से उन्हें प्रमोट किया जाएगा। छठा है इम्पर्सनैलिटी, अर्थात जो ब्यूरोक्रेटिक सिस्टम है इसे गवर्न किया जाता है on the basis of rational standards और इसमें कोई भी पर्सनल कंसिडरेशंस को नहीं देखा जाता। जो भी रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं, उसके हिसाब से ब्यूरोक्रेटिक ऑर्गेनाइजेशंस को, जो ब्यूरोक्रेटिक सिस्टम है उसको गवर्न किया जाता है और इसमें पर्सनालिटी के हिसाब से भेदभाव नहीं किया जाता। जो एक जो एक ब्यूरोक्रेटिक का काम है ऑफिसर का, अगर एक आम इंसान है उसके खिलाफ भी वही कार्रवाई करेगा और जो एक एक ख़ास इंसान है हमारे समाज में उसके खिलाफ भी उसे वही कार्रवाई करनी है। आपका सातवां है प्रोसीड्यूरल स्पेसिफिकेशंस। आपको कब कौन से एक्शन लेने हैं वाइल परफॉर्मिंग अ टास्क, ये बहुत क्लियर कट लिखा हुआ होता है और जितने भी ऑफिसर्स हैं सबको इन्हीं प्रोसीजर्स को फॉलो करना पड़ता है। आठवां है करियर पब्लिक सर्वेंट, अर्थात जो ब्यूरोक्रेसी में अपने सर्विसेज को देते हैं उन्हें फुल टाइम सर्विसेज देना होता है और इसके बदले उन्हें सैलरी मिलती है, वह अलग से कोई कार्य नहीं कर सकते। जैसे कि जैसे एक डॉक्टर्स का एग्जाम्पल लें तो डॉक्टर्स क्या करते हैं कि सरकारी डॉक्टर्स भी होते हैं, गवर्नमेंट डॉक्टर्स जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में देखते हैं, उसके बाद अपना प्राइवेट जो क्लिनिक होता है उसे चलाते हैं। लेकिन इस प्रकार से पब्लिक सर्वेंट्स के लिए छूट नहीं दी जाती। जो ब्यूरोक्रेसी में होते हैं उन्हें संपूर्ण रूप से बस ब्यूरोक्रेसी की ही सेवा करनी होती है और उसी ब्यूरोक्रेटिक ऑर्गेनाइजेशन की सेवा करनी होती है और वे अलग से कोई कार्य नहीं कर सकते और इसके बदले उन्हें सैलरी मिलती है और टाइम टाइम पे प्रमोशंस मिलते हैं। अब दोस्तों आइए देखते हैं कुछ कुछ जो क्रिटिसिज्म्स हैं MAX WEBER के IDEAL TYPE BUREAUCRACY के। तो सबसे पहला जो क्रिटिसिज्म है यह बोला जाता है that this is a machine theory और एक एक क्लोज सिस्टम मॉडल है, क्योंकि इस पे फॉर्मल स्ट्रक्चर पे बहुत ज़्यादा ध्यान दिया गया है, प्रोसीजर्स पे बहुत ज़्यादा ध्यान दिया गया है, लेकिन प्रोसीजर्स को चेंज करने का कोई फ्लेक्सिबल वहाँ पे अल्टरनेटिव आपको नहीं मिलता। आपको इन्वायरमेंट के हिसाब से अपने डिसीजंस को बदलने का ज़्यादा अल्टरनेटिव नहीं मिलता। आपके पास एक रिटर्न सेट्स ऑफ रूल्स है और उसी रूल्स के हिसाब से आपको चलना होता है। यह एक सबसे बड़ी कमी है और यह एक क्रिटिसिज्म्स है MAX WEBER के IDEAL TYPE BUREAUCRACY की। सेकेंड जो क्रिटिसिज्म है वह है कि यह एक रिजिड है, स्टैटिक है और इनफ्लेक्सिबल थ्योरी है।
तीसरा इसका जो जो किया जाता है आलोचना, उसमें जो इसके जो क्रिटिक्स होते हैं वह कहते हैं कि ये रूल्स पे बहुत ज़्यादा फोकस करता है और जब आप रूल्स पे फोकस करते हैं तो आप लक्ष्य से भटक जाते हैं। तो क्रिटिक्स का मानना है कि लक्ष्य ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, लक्ष्य तक पहुंचना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, उससे ज़्यादा कि आप कौन से प्रोसीजर को फॉलो करके, कौन से स्टेप्स को फॉलो करके उस गोल तक पहुंचते हैं। तो जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है that is reaching to the goal पर बहुत ज़्यादा यहाँ रूल्स पे फोकस किया जाता है और जिसके कारण से जो गोल है, गोल ही डिस्प्लेस हो जाता है। इसका जो चौथा क्रिटिसिज्म है, यह बोलता है that the ideal type bureaucracy is influenced by the first world countries और इसलिए ये जो डेवलपिंग नेशंस हैं, जो थर्ड वर्ल्ड नेशंस हैं, उनके लिए सूटेबल नहीं है, क्योंकि जो कंडीशंस हैं थर्ड वर्ल्ड नेशन में, जो developing and under developed countries हैं, यहाँ स्थिति कब थोड़ी अलग है जो कि फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज़ में है। तो दोस्तों, यह था MAX WEBER का IDEAL TYPE BUREAUCRACY। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। धन्यवाद दोस्तों।